कि दोल्ट सन्हा काफिन नाम चर्फित है दोस्तों डोली सन्हा जी का त्वाइए आज हम जानते हों की पॉट्फॉलियो कर दियों उनके पॉटफोलियो में कौन कौन से शेर हैं वो किस तरह से अपनी इंकम का सोर्स बढ़ाते हैं और क्या टेकनोलजी यूज़ करते हैं अपने शेर को पिक करने के लिए टोस के लिए आईजिए जानते हैं एंडलाइन मार्केट के दोस्तों कि दोली खन्ना के पॉटफोलियो का फुल रिवियू करने वादे दोस्तों मैं विकास स्वागत करता हूं आपके अपने यूटिब चैनल ग्रोम और बैडर में दोस्तों तो यहां से आप किसी भी परसन का पॉटफोलियो चेक कर सकते हैं दोस्तों इस दोस्तों डोली खन्ना जी का पॉटफोलियो रिव्यू जो फिछले साल स्टंबर क्वाटर के ही काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है उनका पॉटफोलियो तो आजी जानते हैं उनका पॉटफोलियो में कौन कौन से शेह रहा है दोस्तों दीपक स्पेंसर में अपनी पोजीशन बनाई है पॉटफोलियो पोजीशन बनाई है यह प्राजरों लिंटड में पोजीशन बनाई है नेतिन सेंसर में विंग लिंटड बनाई है आप पोजीशन बनाई है दोस्तों इसके बाद सी पी कंप्यों में इसीपी कंप्टवी लिंटड में उनकी 90 करोड की होड़ी है जो काफी अच्छी है जो इसके वारी ग्रूप में बनती है फोर पांट करी परसेंट है और उसके बाद दिपक स्पेन लिंटड कंपनी में उन्हें अपनी टू पैंट वांट परसेंट ही सदारी इसमें उनका इनवस्मेंट पांच करोड साथ लाक रुपे गया है दोस्तों जिसका शेर प्राइज 380 रुपे चालिस पैसे है दोसकों उसके बाद रमन्ना फोटो शोत कंपनी में उनकी 12 क्रोड रुपे ही होल्डिन है दोस्तों जहां पर इनकी यसी जारी के रूप में ब सब्सक्राइब recipe कि ग्रीज करूड की इस्सेधारिश दोस्तों ज Dalai कीषेटारिकी रूपे एंस्षेदारिकी बने यहां पर हम पॉंट्पॉंट 8 क्रूड को 1.8 पारुआ दोसरी को शेर दोस्तों जहां पर उनकी 6 क्रोड की कि इंवेश्मेंट है और इसे दारी में बंती है 1.5 परसेंट रूश्टों कि उसके बार मंगलल्म रूज AH कि अन्यवाद उनकी 14 क्रूर में 14 1 राग की इंवेश्मेंट है Прेजारी के रूप में बनती ऐ लेए 0.5 परसेंट उसके बार इह रा ग्रो ना त्री पॉइंट त्री लेक क्रोड रूपीस इन्वेस्टर है इनके इस्सिदारी ग्रूप में बनती है वन पॉइंट फाइपर सेंट दोस्तों तो यह उनका पॉट्फोलियू रिवीव है दोस्तों आप चेक कर सकते हैं जाके ट्रेंड लाइन मार्केट में किसी पॉट्फो रूपीस चेक कर सकते हैं दोस्तों यह देकि और बेस्षाण कर सकते हैं दोस्तों आप कितने और ब्लॉप इल्फॉलियो तो आप इस तरह उनके पॉट्फोलियो करदें दोस्तों ज्यादर में उनका यह परपस होता है के कंपनी में जितनी भी होल्डिंग हम इंवेस्टमिंट करें उसके बगले में कुछ ना कुछ इस्सेधारी जरूर मिले एक पर कैंटी या दो परसंट या कुछ भी परसंटेज के अकॉर्डिंग ही उनको इस्सेधारी लेना काफी पसंग लगता है इस अकॉर्डिंग कंपन से रिलेशन से काफी अच्छे बन जाते हैं दोस्तों जब किसी भी पर्षन की इसकेदारी एक प्रजेंट हो जाती है तो उनका पूर्फोलियो बनाने का स्टाइल और टरीका काफी बैटर है दोस्तों तो काफी अच्छे से प्रेक्स कंपनी को समझते जानके उनकी फ्यूचर फ्रकास्टिंग को समझते हुए उनमें इंवेस्ट करते हैं दोली खना जी के हस्टेंट पूर्फोलियो करते हैं फिलाग दोस्तों तो यह व्यूडियो आपको कैसी लगी दोस्तों ऐसी व्यूडियो और जानने के लिए हमारा यूट्यूब यूट्यूब अकाउंड को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों और किसी और परसन के पॉर्ट्फोलियो और रिव्यू जानने के लिए हमें कमेंट करके जहूर बता सकते हैं दोस्तों थैंक यूफूर बचिंग